हमारे सामने जितने भी अरबपति हैं, उनकी सफलता के पीछे कोई ना कोई कहानी तो ज़रूर है। कुछ कहानियाँ सुनकर आपको दुख होगा, कुछ को सुनकर आपको उम्मीद मिलेगी, वहीं कुछ को सुनकर आपको हँसी भी आ सकती है। तो आइए जानते हैं दुनिया के कुछ ऐसे ही बिलेनियर्स के बारे में जिनके बैंक के खाते में एक समय मुश्किल से कुछ पैसे होंगे। जेके रॉलिंग। साल 2004 में जेके रॉलिंग एक ऐसी लेखिका बनी जिन्होंने सबसे पहले बिलियन डॉलर कमाए। उनकी रचना हैरी पॉटर अब तक की सबसे ज़्यादा बेची जाने वाली पुस्तक है। भले ही उनकी किताबों को फ़िल्म में रूपांतरित कर दिया गया हो, फिर भी उन्हें इससे कुछ ज़्यादा फ़र्क नहीं पड़ा। लेकिन रॉलिंग को इस सफलता तक पहुँचने से पहले एक मुश्किल भरे रास्ते से गुजरना पड़ा। वो काफ़ी छोटी उम्र में ही समझ गई थी कि उन्हें एक लेखक बनना है, लेकिन उन्हें इस बात का अंदाज़ा कभी नहीं हुआ था कि उनकी ज़िंदगी की झलक उनके काम में नज़र आएगी। जब रॉलिंग हैरी पॉटर की अपनी पहली पुस्तक लिख रही थी, तब उनकी माँ का देहांत हो गया और कुछ इसी तरह से उनकी माँ की मौत हैरी के माँ बाप की मृत्यु के रूप में उनकी किताब में सामने आई। तीन साल बाद रॉलिंग का डाइवोर्स हो गया, जिसके बाद उन्हें अपनी छोटी सी बेटी को अकेले ही पालना पड़ा। उन्होंने अपने एक्स हस्बैंड के खिलाफ रिस्ट्रेनिंग ऑर्डर भी ले लिए थे, जो इस बात को सिद्ध करता है कि उन्हें अपने रिलेशनशिप में काफ़ी मुश्किलों का सामना करना पड़ा। इतनी परेशानियों का सामना करने के बाद वो डिप्रेशन में चली गईं और इसी बात ने उनकी किताब में खून चूसने वाली आत्माओं को जन्म दिया। इस समय रोलिंग के पास पैसे बिल्कुल भी नहीं थे। वे एक छोटे से घर में रहती थी, लेकिन उनकी ज़िंदगी में बदलाव उनकी पहली किताब के पूरा होने के बाद आया, जो उन्होंने अपने हाथों से लिखी थी। यही नहीं, उन्होंने इसे एक पुराने और मैनुअली चलने वाले टाइपराइटर पर लिखा, जिसे तकरीबन 12 पब्लिशर्स ने रिजेक्ट कर दिया। लेकिन इसे साल भर बाद सिलेक्ट कर लिया गया और जिसके बाद उनकी किस्मत बदल गई, बिल्कुल किसी जादू की तरह। एलन मस्क। एलन मस्क के पास अभी 20 बिलियन डॉलर जितनी संपत्ति है। इस संपत्ति का इस्तेमाल वो गाड़ियाँ, स्पेसशिप और कभी-कभी कुछ स्टेटमेंट देने में करते हैं। आज भले ही वो कितने ही सक्सेसफुल क्यों ना हो, लेकिन बचपन में उन्हें भी स्कूल में परेशान किया गया था, वो भी पंद्रह साल की उम्र तक, क्योंकि वे अपने क्लास में सबसे छोटे थे, इसलिए सभी उनको ही टारगेट करते थे। लेकिन ये उनके साउथ अफ्रीका के स्कूल में लंच बॉक्स चुराने तक ही सीमित नहीं था। एक बार तो उन्हें परेशान करने वाले बच्चों ने सीढ़ियों से फेंक दिया था, जहां वे बेहोशी की हालत में काफी देर तक अकेले ही पड़े रहे। यही नहीं, उनकी नाक से खून भी आ रहा था और इस चोट को ठीक करने के लिए उन्हें सर्जरी करानी पड़ी। लेकिन इसके बाद चीजें बदलने लगीं और उनकी मेहनत की शुरुआती समय में वे खुद को मोटिवेट किया करते थे और सफलता के रास्ते पर चलते। यही नहीं, एलन ने कई ऐसे काम भी किए जहां उन्हें ग्लैमर तो नहीं मिला, साथ ही पैसे भी कुछ ज्यादा नहीं मिले। उन्होंने अनाज साफ करने के काम के साथ लकड़ी काटना और कनाडा में उन्होंने एक टीनेजर की उम्र में बॉयलर रूम भी साफ किया है। कॉलेज में उन्होंने अपने दोस्त के साथ मिलकर अपने कमरे को एक बेसिक नाइट क्लब में बदल दिया ताकि वे ज्यादा पैसे कमा सकें, जो उनका सबसे पहला जीनियस वेंचर था। एलन के करियर की शुरुआत सॉफ्टवेयर में आने के बाद हुई, खास करके पेपाल के साथ। लेकिन एलन की ये तस्वीर इस तस्वीर से थोड़ी अलग लग रही है। क्या आपने फर्क महसूस किया? ऐसा कहा जाता है कि उन्होंने हेयर ट्रांसप्लांट कराया है, लेकिन मैं इस बात से सहमत नहीं हूं। सच तो यह है कि बिलियनियर होकर आप सिर्फ खुश नहीं होते, बल्कि आपके बाल भी वापस आने लगते हैं। <laughs> लेकिन अगर वे अभी भी टोनी स्टार्क की तरह काम करते रहे तो हो सकता है कि वे हमेशा एक बिलियनियर नहीं रहेंगे और उनके आज के बाल कल हो ना हो। रिचर्ड ब्रेंसन। रिचर्ड ब्रेंसन एक मशहूर बिजनेसमैन, इन्वेस्टर, ऑथर और जनहितैषी हैं, जिन्होंने 1970 में वर्जिन ग्रुप की खोज की थी और आज इनके नाम तकरीबन 400 कंपनियां हैं और ब्रेंसन की सबसे बड़ी सफलता है उनका फ्रेंड्स एंड बेवॉच में नजर आना।
So, what are you fine gentlemen in the market for? We got uh, scarves, souvenir postcards. To me, but uh, believe me, Mitch, if we weren't absolutely certain we could pull this off, we wouldn't be here. Terrific.
उनके अजीब गरीब शौक में हॉट एयर बैलून से दुनिया की सैर करना और कई गजब के कार्य शामिल हैं। ऐसे एक्टिविटीज में आप तब ही शामिल होते हैं जब आपके पास बहुत सारे पैसे होते हैं, क्योंकि वे हमेशा ही ऊटपटांग काम करते हैं। तो अगर आप उनके बचपन के बारे में जानते हैं तो आप उनकी सफलता की बातों पर विश्वास नहीं करेंगे। स्कूल में उन्हें अच्छे ग्रेड्स भी नहीं मिलते थे, जिसका कारण डिसलेक्सिया और उनका विद्रोही स्वभाव था। वे वर्जिन एड में दिखाए गए बच्चे की तरह शिष्ट तो बिल्कुल भी नहीं थे। उनके हेडमास्टर का कहना था कि वो या तो अपना जीवन जेल में बिताएंगे या फिर अमीर बनेंगे, और ब्रेंसन ने दूसरा ऑप्शन सेलेक्ट किया। साठ के दशक में ब्रेंसन एक अनधिवासी की तरह बेसमेंट में रहा करते थे, जहां उन्होंने बिजनेस प्लान बनाने की शुरुआत की। हालांकि जिस परिस्थिति में वे रह रहे थे वो उनकी खुद की ही पसंद थी, और जब वे खुद ही ऑस्टिन पावर की तरह नजर आते हैं तो उन्हें खुद की जगह की जरूरत कहाँ थी।
Yeah, baby!
उनके पहले दो बिजनेस असफल रहे, पहला क्रिसमस ट्री बेचना और दूसरा पशु पक्षी बेचना। लेकिन तीसरी बार वे सफल रहे और उनकी मैगजीन स्टूडेंट सफल हुई और उनके करियर ने तेजी पकड़ी और आगे जाकर वर्जिन रिकॉर्ड्स में तब्दील हुई और बाकी का सब एक इतिहास बन चुका है। जेजी शॉन कोरी कार्टर, जिन्हें जेजी के नाम से भी जाना जाता है, खुद को बिजनेस मैन बुलाते हैं, ना कि बिजनेसमैन, और वो सही भी थे। कार्टर 2019 में सबसे पहले बिलियनियर रैपर बने, जिसके लिए हम उनके कपड़ों के ब्रांड और उनके लग्जरी स्पोर्ट्स बार चैन का शुक्रिया अदा कर सकते हैं। वे टाइडल के भी मालिक हैं, जो तीसरी सबसे बड़ी म्यूजिक स्ट्रीमिंग साइट है। भले ही किसी को ये पता नहीं है कि इसका इस्तेमाल कौन करता है, लेकिन युवा शॉन कार्टर ने बहुत कठिन समय गुजारा। जब वे एक टीनेजर थे तब उनके पिताजी ने उनके परिवार का त्याग किया और कार्टर और उनके तीनों भाई बहनों को उनकी मां के पास छोड़ दिया था। बारह साल की उम्र में जेजी ने अपने बड़े भाई, जो कि ड्रग्स के एडिक्ट बन चुके थे, उनके कंधे पर गोली चला दी क्योंकि वे गहने चुराकर भाग रहे थे। उन्होंने ब्रुकलिन में जॉर्ज वेस्टिंग हाउस करियर और टेक्निकल एजुकेशन हाई स्कूल में अपने बाकी के रैपर दोस्त की तरह पढ़ाई की, लेकिन कभी ग्रेजुएट नहीं हुए। उस वक्त उनकी जिंदगी में ड्रग्स बेचने और राइवल गैंग मेंबर द्वारा गोली खाने के अलावा कोई काम नहीं था। लेकिन उनका एक दूसरा रूप भी था, जो कि था लिरिक्स लिखना, फ्री स्टाइल रैप करना और किचन टेबल पर ड्रम बीट्स बजाना। बचपन में इन्हें लोग जैजी के नाम से बुलाया करते थे, जिसे बाद में इनके मेंटर के नाम से जोड़ा गया जैज ओ, और कुछ इस तरह इनका नाम जेजी पड़ गया और उनका स्टाइल भी उन्हें अलग बनाता है। अगर आप उनके नब्बे के दशक के गानों को सुनेंगे तो आप उन्हें स्ट्राइप्ड शर्ट और मस्ती में नाचते हुए देख सकते हैं, लेकिन वे इस फेज से बाहर आए और उन्होंने बियॉन्से से शादी की और बिलियनियर बन गए और आप उनके स्ट्राइप्ड टी शर्ट्स में बदलाव देख सकते हैं। जैक मा।
चाइनीज़ बिजनेसमैन जैक मा को अलीबाबा के सह संस्थापक के रूप में जाना जाता है और उन्हें दुनिया के सबसे महान लीडर्स में से एक माना जाता है। जैक का असली नाम मा युन है, लेकिन जब वे छोटे थे तभी एक इंग्लिश बोलने वाले फ्रेंड ने उन्हें जैक का उपनाम दिया। उन्होंने बचपन से मेहनत करनी शुरू कर दी और इंग्लिश का अभ्यास करने के लिए वे रोज सत्तर मील साइकिल चलाकर हैंगजू जाया करते। हालाँकि उनके इंतज़ार का मीठा फल थोड़ी देर से मिला, लेकिन मिला ज़रूर। उन्हें कॉलेज का एंट्रेंस एग्ज़ाम पास करने में चार साल लगे। उसके बाद आखिरकार उन्होंने अपनी पढ़ाई चाइनीज़ यूनिवर्सिटी से पूरी की और फिर हार्वर्ड में अप्लाई किया, लेकिन अफसोस उन्हें दस बार रिजेक्ट किया गया और उसके बाद उन्होंने सपने देखना कम कर दिया और एक पुलिस ऑफिसर बनने की कोशिश की, लेकिन यहाँ भी उन्हें सफलता नहीं मिली। इसके बाद उन्होंने केएफसी में काम के लिए अप्लाई किया, लेकिन यहाँ भी उन्हें सफलता हासिल नहीं हुई। उनकी सारी उम्मीदें टूटती गईं, लेकिन उन्नीस सौ चौरानवे में उन्हें इंटरनेट के बारे में पता चला और उन्होंने अपनी पहली company Hangzhou Haibo translation agency की शुरुआत की, जो सफल भी हुई। भले ही उनकी हेयर स्टाइल उस वक्त अजीब थी, फिर भी इसके बाद कुछ टेक्नोलॉजी वेंचर्स के बाद माँ ने ऑनलाइन मार्केट प्लेस की शुरुआत की, जिसे उन्होंने अलीबाबा का नाम दिया और फिर अपने 18 दोस्तों के साथ मिलकर उन्होंने इसे सफलता दिलाई और पैसे बनना शुरू हो गए। जो उस वक्त उनके अपार्टमेंट से शुरू हुआ था, वो आज दुनिया की सातवीं सबसे बड़ी कंपनीज़ में से एक है। मार्क जुकरबर्ग। अगर आपने कभी इंटरनेट का इस्तेमाल किया होगा तो मुझे यकीन है कि आपको मार्क जुकरबर्ग के बारे में पता ही होगा, जो फेसबुक के संस्थापक हैं और इस ग्रह पर आठवें सबसे अमीर व्यक्ति हैं। वैसे जुकरबर्ग की आलोचना फेसबुक यूज़र्स की निजी जानकारी बेचने के लिए भी की गई थी। जुकरबर्ग कुछ लोगों को इंसान के रूप में एलियन का एहसास भी देते हैं। ऐसा शायद इसलिए है क्योंकि उनके पास तेरह साल की उम्र में स्टार वॉर्स बेस्ड थीम का एक मिर्ज़वा था। उनकी सामाजिक उपस्थिति हमेशा ही अजीब हुआ करती थी, लेकिन इससे उनकी प्रतिभा पर उंगली नहीं उठाई जा सकती। उन्हें हमेशा ही अच्छे ग्रेड्स मिलते थे, इसलिए उन्होंने अपना टैलेंट प्रोग्रामिंग में आजमाना चाहा। वे अपने टीनेजर दोस्तों से ड्राइंग बनवाते थे और उनका इस्तेमाल वीडियो गेम बनाने के लिए करते थे। उन्होंने कई ऐसे सॉफ्टवेयर का निर्माण किया जिसमें मशीन लर्निंग का इस्तेमाल करके गीतों को सुना जा सकता था। ये सारी बातें उनके कॉलेज जाने से पहले की हैं। व्यक्तिगत डेटा चुराने में उनका पहला ड्राइव फेस मास्क के रूप में आया, एक साधारण वेबसाइट जो उन्होंने अपने साथ ही हार्वर्ड के लिए तैयार की थी। ये साइट लोगों के आकर्षण को रेट करती थी, लेकिन बाद में इसे बंद कर दिया गया क्योंकि मार्क ने इसके लिए किसी की भी फ़ोटो का इस्तेमाल करने से पहले परमिशन नहीं ली थी। इन सब के बावजूद भी इसने हार्वर्ड के नेटवर्क को ओवरलोड कर दिया था और इसी सफलता ने उन्हें दी फेसबुक बनाने के लिए इंस्पायर किया, जिसका उन्होंने बाद में नाम छोटा किया और इससे उन्हें विदेशों में भी ख्याति प्राप्त हुई।
And now we're at 100,000 people, so who knows where we're going next. Um, we're going to launch a bunch of side applications, which should keep people coming back to the site and maybe can make something cool.
हालाँकि साल 2004 में मार्क बेहद आशावादी थे, लेकिन उन्होंने कभी ये नहीं सोचा था कि फेसबुक को इस हद तक सफलता मिलेगी। Bill Gates Bill Gates Microsoft के संस्थापक हैं और उनके पास कुल 105 बिलियन डॉलर की संपत्ति है और उन्होंने बिलियनियर्स के रूप में अपनी एक बहुत ही अच्छी छवि स्थापित की है। Bill and Melinda Gates foundation दुनिया में सबसे बड़ा चैरिटी फाउंडेशन है और बिल और उनकी पत्नी ने 28 बिलियन डॉलर से भी ज़्यादा डोनेट किए हैं। काश दुनिया के सभी बिलियनर्स ऐसा ही करते, लेकिन बिल के रिकॉर्ड्स इतने ज़्यादा साफ़ नहीं हैं जितने की दिखते हैं और उनके बीते कल में कई राज भी हैं। जब वे हाई स्कूल में थे तो उन्होंने अपनी कंप्यूटर स्किल का इस्तेमाल करके लड़कियों के साथ रहना सिलेक्ट किया। अपने माइक्रोसॉफ्ट के को फाउंडर पॉल एलन के साथ मिलकर वे स्कूल के कंप्यूटर हैक करते और खुद को उन क्लास में डालते जहाँ वे सिर्फ़ एक ही लड़के होते। बिल ने बाद में ये साफ़ किया कि ऐसा नहीं था कि उन्हें उनसे बात करने मिलती थी, वे बस वहाँ रहते थे, भले ही ये उनके द्वारा लिए गए छोटे कदम थे। एक दिन तुम बिलियनियर ज़रूर बनोगे, लेकिन कुछ सजा पाने के बाद। 1977 में बिल गेट्स की ये तस्वीर सामने आई जब उन्हें न्यू मैक्सिको में ट्रैफ़िक वायलेशन के लिए गिरफ़्तार किया गया। हालाँकि उनके असली जुर्म का तो पता नहीं, लेकिन उनकी पिछली ज़िंदगी से कई पहेलियाँ जुड़ी हुई हैं। बिल को इससे दो साल पहले भी तेज़ी से कार चलाने और एक्सपायर्ड लाइसेंस के लिए गिरफ़्तार किया गया था। मुझे लगता है कि यही कारण है कि उन्हें सफलता प्राप्त करने में थोड़ा समय लगा, लेकिन आखिरकार उन्हें सफलता मिली। और मैं तो यही कहूँगा, उन्होंने अपनी गलती के लिए प्रायश्चित भी किया। जेफ बेजोस साल 2018 में बिल गेट्स को पीछे छोड़कर दुनिया के सबसे अमीर आदमी बन गए जेफ बेजोस। और बेजोस की कंपनी अमेज़न दुनिया की सबसे बहुमूल्य कंपनियों में से एक है। ये ना सिर्फ़ सबसे बड़े रिटेलर हैं, बल्कि इन्होंने दुनिया को आर्टिफिशियली इंटेलिजेंट असिस्टेंट से मिलवाया। हालाँकि यहाँ तक पहुँचने के लिए उन्हें कड़ी मेहनत करनी पड़ी और उन्होंने इस दौरान मैकडोनल्ड्स में बर्गर भी फ्लिप किए हैं। हालाँकि बेजोस की सफलता एक मज़बूत बुनियाद पर बनी। वे काफ़ी छोटी उम्र से ही एक प्रतिभाशाली इंजीनियर थे और उन्हें अपने स्कूल और कॉलेज में कई अकादमिक अवार्ड्स भी मिले थे। कई टेक्नोलॉजी और बैंकिंग कंपनीज़ में काम करने के बाद बेजोस ने उन्नीस सौ चौरानवे में अमेज़न की खोज की और इसकी शुरुआत उनके गैराज से हुई। इस बात पर विश्वास करना मुश्किल था कि एक दिन ये दुनिया की सबसे बड़ी कंपनी बन जाएगी। उनके इस घर पर बनाए गए अमेज़न साइन में कुछ खास बात तो ज़रूर है। ऐसा माना जाता है कि वे आज भी अपना पहला डेस्क इस्तेमाल करते हैं, जो एक लकड़ी के दरवाजे और चार पैरों से बनाया गया था। शायद बेजोस को भी इस बात का अंदाज़ा नहीं था कि अमेज़न आज जिस जगह पर है, वहाँ ये कभी पहुँचने वाला था। उन्नीस सौ निन्यानवे में एक इंटरव्यू के दौरान उन्होंने कहा कि उन्हें ऐसा लगता था कि बाकी के वेब बिजनेसेस की तरह शायद अमेज़न भी फेल हो जाए।
Uh, there's no guarantee that Amazon.com can be a successful company.
लेकिन उनके इन्वेस्टर्स को उन पर पूरा भरोसा था, जिसमें बेजोस के पेरेंट्स भी शामिल थे और उनके ही पैसों से शुरुआती दिनों में इस कंपनी को चलाया गया था। और जैसा कि हम सब जानते हैं, उनका विश्वास गलत साबित नहीं हुआ। हालाँकि आप इस बंदे पर विश्वास कैसे नहीं करते? भले ही अमेज़न आज एक बहुत बड़ी कंपनी है, लेकिन अगर सब कुछ गलत भी होता तो भी मैकडोनल्ड्स की चमचम उनका इंतज़ार कर रही थी। तो अगर आप अपने जीवन में इतने पैसे कमाना चाहते हैं तो भूलिएगा नहीं कि आपको सफलता तक पहुँचने के लिए असफलताओं का सामना करना पड़ेगा। हो सकता है कि आप अपने भविष्य के विकिपीडिया पेज के अर्ली लाइफ सेक्शन में ही हो। आपको सबसे ज़्यादा किस बिलियनर की कहानी ने प्रभावित किया? क्या आप जेजी के नब्बे के डांस मूव से भी अच्छे मूव्स कर सकते हैं? नीचे कमेंट सेक्शन में हमें ज़रूर बताएँ। देखने के लिए शुक्रिया।